Hello guys welcome to my channel Aspirants Udaan. So मेरी जो आज की वीडियो रहेगी जैसे कि मैंने देखा था ला, लास्ट वीडियो में मेरे काफ़ी कमेंट आ रहे थे कि प्राइवेट कॉलेजेस में अगर हमारा गवर्नमेंट कॉलेजेस में नहीं होता तो प्राइवेट कॉलेजेस में फ़ीस स्ट्रक्चर क्या रहता है? तो फ़ीस कैसी रहती है? क्या बहुत अफोर्डेबल रेंज से बाहर रहती है या कैसी रहती है? से काफ़ी लोगों के क्वेश्चन थे। तो इसका आंसर हाँ भी है या ना भी है? मतलब आप कह सकते हो कि प्राइवेट कॉलेजेस की जो फ़ीस रहती है वो काफ़ी हायर साइड रहती है, जहाँ आपको गवर्नमेंट कॉलेज में फाइव थाउज़ेंड सिक्स थाउज़ेंड ऐसा एक सेमेस्टर में पे करना है इलेवन थाउज़ेंड थर्टीन थाउज़ेंड ऐसा जहाँ एक सेमेस्टर में पे करना है, वहीं यहाँ पे आपको ईयरली अगर हम बात करते हैं तो ये लास्ट ईयर का मैंने निकाला हुआ है। तो लास्ट ईयर जो था फ़र्स्ट ईयर की फ़ीस जो थी फोर्टी टू थाउज़ेंड थी सेकेंड की थी फोर्टी टू अब इसमें भी ना हमारे जो कैश है ना, वो कुछ और है। अब इसमें एनुअल चार्जेस ना इंक्लूड नहीं किए जैसे एडमिशन फ़ीस कह लो। अब मेन क्या होता है ना, जो प्राइजेज यहाँ लिस्टेड नहीं होते। अब क्या होता है कि जैसे कुछ मैं ना पर्सनल एक्सपीरियंस बताता हूँ कि क्या होता है कि जब भी आप एडमिशन पर्पज़ से जाते हो ना तो सबसे पहले क्या होता है कि आप किसी भी प्राइवेट कॉलेज में चल जाओ, वो सबसे पहले आपको क्या करेंगे कि एक गेट पे ही ना एक आपको वो प्रोस्पेक्टस सा चिप, चिपका देंगे। तो आपसे दो ढाई हज़ार तो वहीं जेब पे निकाल देंगे कि भाई आपको प्रोस्पेक्टस दे रहे हैं, ऐसा वैसा, वो कहीं मेंशन नहीं होता, दो ढाई हज़ार तो वो आप मान के चलो कि वो तो आपका फालतू का खर्चा है, दो ढाई हज़ार। सेकंड खर्चा आपको ड्रेसेस मिलती हैं, ड्रेसेस होती हैं, वो भी इंक्लूडेड नहीं होती, वो एक्स्ट्रा ही चार्ज करते हैं आपसे। तो ये एनुअल चार्जेस में आपका कुछ मेंशन नहीं होगा, देख लीजिएगा आप चाहें इसमें कहीं मेंशन नहीं होगा, लेकिन आपसे वो चार्ज एक्स्ट्रा लेंगे लेंगे। साढ़े तीन चार हज़ार की आपकी ड्रेसेस आ जाएँगी, बाकी आपके प्रोस्पेक्टस का तो मैंने कह दिया। तो बाकी आप मोटा मोटा मान के चलिए कि अगर जैसे हमने इनके जो चार्जेस बताए हैं तो बत्तीस सौ इन्होंने बाद में ऐड करे हुए हैं। तो अब क्या रहता है कि इनकी टोटल जो इन्होंने फ़ीस बनाई हुई है ना दो साल की, तो दो साल की ninety eight thousand ten rupees बनाई हुई है बीएड की। बाकी जैसे इन्होंने लाइब्रेरी फ़ीस ये वो लिखा हुआ है तो रिफंडेबल इन नेचर लिखा है, लेकिन जब आप रिफ़ंड लेने जाओगे ना तो आप उस दिन मतलब घर से पूरा फ्री होके जाना, ब्रेकफास्ट ब्रेकफास्ट करके जाना। क्यों? क्योंकि रिफ़ंड जितना ईज़िली ये फ़ीस लेते हैं ना, ऑनलाइन दे दो, ऑफलाइन दे दो, ऐसा ले लेंगे वैसा ले लेंगे, उतना ही ना बुरा हाल करते हैं आपको फ़ीस देने में, रिफ़ंड करने में। तो क्या रहता है कि रिफ़ंड तो मैंने कह दिया कि रिफ़ंड तो आप भूल ही जाओ कि मिलेगा मिलेगा तो आपको ना दो सौ तीन सौ कुछ ना कुछ ये फ़ाइन ये वो ऐसा करके आपको रिफ़ंड फिफ्टी परसेंट ही देंगे। तो प्राइवेट कॉलेजेस में ना काफ़ी डिफ़िकल्ट रहता है पैसे के मामले। अब ठीक है, काफ़ी लोगों के कमेंट आ रहे थे कि हम अफोर्ड नहीं कर पाएँगे प्राइवेट ये। तो हाँ कई चीज़ों में अब जैसे यहाँ पे फ़ीस बनाई उन्हें एक लाख, अब इससे ना हम दस पंद्रह हज़ार ऊपर ही मान के चलो मतलब एक लाख आठ या एक लाख दस के हज़ार मतलब दो साल आपके लग ही जाएँगे जो, और ये जो है ये केवल फ़ीस ही फ़ीस है एक Privatecollege की। इसके अलावा हमारा रहना, खाना, पीना, अगर जैसे आप एग्जांपल के लिए मान के चलते हैं हम कि हम धर्मशाला में रह रहे हैं, धर्मशाला में कहीं Privatecollege में एग्जांपल ले लेते हैं, किसी भी Privatecollege से कर रहे हैं धर्मशाला में, तो धर्मशाला में रहने का आप मंथली चार्ज आप मान के चलो, आप पीजी भी लेते हो फाइव टू सिक्स सेवन इतने में मिनिमम आपको पीजी मिलेगा। तो अगर इतने में आप पीजी ले रहे हो तो साल का मोटा मोटा आपका बैठ जाएगा, करीबन करीबन आपका किराया विराया निकाल के एक लाख के करीब करीब वो ही बन जाएगा। तो आपकी डिग्री जो ऑल ओवर अगर दो साल का लेके चलो ना, तो कम से कम दो ढाई लाख की Privatecollege में डिग्री बैठती है। तो ये मैंने आपको एक एस्टिमेट दे दिया, ये उन लोगों के लिए है जो अफोर्ड कर सकते हैं और उन लोगों के लिए भी है जो लोग सोच रहे हैं कि फ़ीस कितनी होगी प्राइवेट में। क्यों? क्योंकि अभी जैसे मैंने क्या कहा था, मैंने पास्ट वीडियो में भी कहा था कि जिनके मार्क्स हैं सेवेंटी टू एट्टी ना, वो अपने हिसाब से अपने एरियाज़ में अच्छे Privatecollege ढूंढना स्टार्ट कर दें। और मैंने ये वीडियो उनके लिए ताकि उनको क्या हो, बाद में दिक्कत ना हो Privatecollege में भी एडमिट, क्योंकि क्या होता है ना, Privatecollege में भी cutoff फॉलो होती है, तो बाद में ना आपको प्राइवेट कॉलेजेस में भी एडमिशन, जो आपके नियर बाई कॉलेज होंगे ना, वहाँ पे सीटें जब फुल हो जाएँगी तो आपको दिक्कत हो जाएगी एडमिशन लेने में। तो मेरा फ़ीस की वीडियो बनाने का मेन मोटिव यही था कि आप अपने हिसाब से अगर अफोर्ड कर सकते हो प्राइवेट की पढ़ाई तो आप कॉलेजेस जो नियर बाई के वो ढूंढना स्टार्ट कर दो। तो ये वीडियो में मैंने यही पार्ट कवर करना था क्योंकि काफ़ी कमेंट्स आ रहे थे। और बाकी अगर बी एड अगर आप गवर्नमेंट करना चाहते हो तो मैंने एक वीडियो प्रीवियस वीडियो डाली हुई है सी you sat की। तो सी you sat की डेट जो है वो जा रही है सिक्सटीन एंड डेट है। तो जो जो इंटरेस्टेड ना वहाँ बी एड में उस नोटिफिकेशन को ढंग से पढ़ लें। सी you sat की ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको, एन टी की ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको सी you sat की नोटिफिकेशन मिल जाएगी। तो अगर आप उसके बारे में अगर कमेंट कर देना, अगर वीडियो चाहिए होगी तो मैं फुल डिटेल वीडियो कहाँ कितने में बी एड होगी कैसा होगा तो वो मैं सारी वीडियो लाने की कोशिश करूँगा। हाँ, उसका एग्ज़ाम भी अलग से होगा, HPU के मार्क्स वहाँ फॉलो नहीं होंगे, वहाँ का एग्ज़ाम जो होता है सी you sat का अलग से एग्ज़ाम होता है। तो अगर उसके रिगार्डिंग वीडियो चाहिए होगी तो नीचे कमेंट करना। बाकी अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो like share and subscribe guys. Thank you.